हेलो दोस्तों स्वागत आपका माय फार्माटिप्स यूट्यूब चैनल पर आजम सुड़ियो में क्लीन वैक्स ये ड्रॉप्स के बारे में पूरी जन कर लेने वाले क्लीन वैक्स ये ड्रॉप्स का मुख्यत उपयोग कान से समन्दि समस्याओं को दूर करने के लिए किया जता है आईए इस ड्रॉप के बारे में और अधिक्षितर से आनते हैं ये ड्रॉप कैसे काम करता है का इस्तमाल होता है इस ड्रॉप के क्या बेनिफिट है क्या साइड इस ड्रॉप से जुड़े सभी सालों के जो आप आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो पर लास्ट दूर देखिए आप तो लाइप साइम्स कंपनी का एटेने मिल का ड्रॉप आपको किसी मेडिकल स्टोर पर 70 रुपह में आसानी से मिल जाएंगा बात करते ह बारे में क्लीन वैक्स एर ड्रॉप में प्याराडाय क्लोरो बेंजेनिक 2% बेंजोकेन आईपी 2.7% क्लोरो ब्यूटॉल आईपी 5% तर्पेंटाइन आईपी 15% यह कंटेन समय थे बात करते हैं इस ड्रॉप की उज्जास के बारे में डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस इस ड्रॉप का मुक्कत वपयोग बाहरी कान का इंफिक्शन होने की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है इसे कान में दर्द होने की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर यूज़ करते हैं इस ड्रॉप को कान बहने की समस्या दूर करने के लिए भी यूज़ किया जहता है कान बयाने का मतलब है कान से एक टारल पधार्थ का रिसा को ना इसे ओ- Hudson आ भी difficult करते बात करते content की डॉसें के बारे आप अपनी समस्या बताकर इस drop का dose अपने डॉक्टर या फार्मसिस से पूछ ले याद रखे दोस्तो इस drop का dose आपके समस्या पर निर्दरत रहता है यह दिया आपकी समस्या बढ़ी हो तो इस drop का dose भी ज्यादा होंगा यदि आपकी समस्य कम हो तो इस drop का dose भी कम होंगा इसलिए आप इस drop का इस्तमाल अपने डॉक्टर के सला के अनुसारी कीजिए side effect इस drop के इस्तमाल से होने वाले दूश परना यदि आपको इस drop में मौझूद किसी contains allergy तो आपको बताएगे कुछ side effect हो सकते यदि आपको बताएगे कुछ side effect मैसुस हो तो आप परना अपने डॉक्टर से संपर्ख करे इस drop के इस्तमाल से आपको कान में जलन, सिर्दर्द, allergy, मितली, उल्टी ये कुछ side effect हो सकते precaution इस drop को यूज़ करते समय साउधानिया अगर आपको इस drop के इस्तमाल से कोई side effect होता है या फिर आपको इस drop में मुझूद किसी contains allergy, copies drop का यूज़ न करे अगर आप पहले से कोई अन्य drop या medicine इस्तमाल कर रहे हो तो उसके सुचना अपने डॉक्टर या फार्मसिस को आवश्य दे अगर आपको इस्तमाल के पहले या इस्तमाल के बाद आलकोल का परयोग न करे इससे आपकी सिति भीगर सकती है दोस्तो अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिली हो तो वीडियो पर लाइक करे और My Pharma Tips YouTube चैनल को सब्सक्राइब करे इस चैनल पर आपको हमेशा medicine rules मिलते रहेंगे Thank you for watching this video